हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बीएससी बीएड जो फोर्थ ईयर है, जूलॉजी का पेपर है first molecules and genetics, biotechnology and instrumentation. आपका जूलॉजी जो पेपर फोर्थ ईयर में है उसमें केवल एक ही पेपर आपके सिलेबस में है। इसके अंदर पाँच यूनिट है आपकी और आज अपन यूनिट फर्स्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। और फर्स्ट यूनिट का जो पहला टॉपिक है वही है आपका nucleic acid. Nucleic acid जो होते हैं, आपने पढ़ा भी होगा, nucleic acid दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं Dna, एक होते हैं Rna. ठीक है, इनके बारे में पूरा स्ट्रक्चर वगैरह, ठीक है ना, इसकी फॉर्म्स क्या है, इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, फंक्शन क्या है, यूनिट्स क्या है इसकी Dna की, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। उससे पहले अपन न्यूक्लिक अम्ल को स्टार्ट करेंगे। न्यूक्लिक अम्ल या nucleic acid, तो गुणसूत्र जो होते हैं हमारे अंदर, जो क्रोमोसोम्स होते हैं, जिसके कारण माता पिता से जो लक्षण होते हैं वो कहाँ जाते हैं, उसकी संतान में जाते हैं, उसकी बच्चे में जाते हैं, ठीक है ना, चाइल्ड में जाते हैं। तो गुणसूत्र को क्या कहा गया है, आनुवांशिक वाहक हैं ये, क्या है, जेनेटिक वेक्टर्स हैं ये, ये माना जाता है। और रासायनिक रूप से जो गुणसूत्र होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, वो किसके बने होते हैं, प्रोटीन या nucleic acid के बने होते हैं। किसके बने होते हैं, प्रोटीन और nucleic acid के बने हुए होते हैं। ठीक है, पहले प्रोटीन को ये कहा जाता था कि ये आनुवांशिक पदार्थ है, पहले ये माना जाता था। क्यों? क्योंकि प्रोटीन एक संरचनात्मक पदार्थ है, उसकी जटिलता क्या है, ज़्यादा है, वो कॉम्प्लेक्स है बहुत ज़्यादा, उसका स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। तो पहले वैज्ञानिक ये मानते थे कि प्रोटीन जो है वो क्या है, आनुवांशिक पदार्थ है। लेकिन बाद में क्या हुआ कि वैज्ञानिकों ने प्रयोगों द्वारा क्या किया, इसको सिद्ध कर दिया और सिद्ध किया कि nucleic acid जो है वो क्या है, आपका आनुवांशिक पदार्थ है। क्या है, nucleic acid आनुवांशिक पदार्थ है। तो ये जो प्रूव किया था nucleic acid आनुवांशिक पदार्थ है, ये प्रूव करने वाले बहुत सारे वैज्ञानिक थे, ठीक है ना, जिन्होंने प्रयोग किए थे। उनमें से कुछ वैज्ञानिकों के नाम मैं आपके सामने लूंगा। एक तो फ्रेडरिक ग्रिफिथ हैं, ठीक है ना, इन्होंने रूपांतरण नाम दिया था। उसके अलावा एवरी कॉलिन मैक्लियोड है, मैककार्टी हैं, इन्होंने भी उसी रूपांतरण या ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात की थी, ठीक है। एक स्पेशल नाम आता है प्रयोगों में जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे, अल्फ्रेड हर्शे और मार्था चेज। 1952 में अल्फ्रेड हर्शे और मार्था चेज, ठीक है ना, इन्होंने प्रयोग किया और सिद्ध कर दिया कि Dna जो है वही क्या है, आनुवांशिक पदार्थ है। Dna क्या है, आनुवांशिक पदार्थ है। और इसके लिए उन्होंने जो रेडियो एक्टिव पदार्थ लिए थे, कौन कौन से लिए थे, तो सल्फर 32 का जो समस्थानिक है वो लिया था और फॉस्फोरस 32 इन्होंने उपयोग में लिया था। तो सबसे पहले ये कहने वाले कि Dna ही आनुवांशिक पदार्थ है, प्रयोगों द्वारा सिद्ध किया था अल्फ्रेड हर्शे और मार्था चेज ने। इनके पहले भी ये बातें हो रही थी कि Dna आनुवांशिक पदार्थ है, लेकिन प्रयोगों द्वारा प्रमाणित इन्होंने किया था सबसे पहले। अब nucleic acid ये जो है, इसको सबसे पहले डिफ्रेंशिएट किसने किया था, सेल्स से अलग किसने किया था, तो न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले फ्रेडरिक मिशर ठीक है ना। इन्होंने जो मवाद कोशिकाएं होती हैं, जो पस सेल्स होती हैं, ठीक है ना, तो उनसे केंद्रक, उनके केंद्रक से इसको क्या कर दिया था, nucleic acid को अलग कर दिया था। इसको क्या कर दिया था, अलग कर दिया था, पृथक कर दिया था, डिफ्रेंशिएट कर दिया था। किससे किया, केंद्रक से किया था। कौन से के कोशिकाओं के केंद्रक से, तो मवाद कोशिकाओं के केंद्रक से। और इसका नाम रख दिया न्यूक्लिन। क्या नाम रख दिया इसका, न्यूक्लिन। उसके बाद में बात करते हैं रिचर्ड अल्टमान। रिचर्ड अल्टमान जो थे, इन्होंने इसका नाम दे दिया न्यूक्लिक अम्ल। क्या नाम दे दिया इसका, न्यूक्लिक अम्ल। तो ये जो न्यूक्लिक अम्ल हम पढ़ रहे हैं, आपकी जो यूनिट है, ये नाम दिया था किसने, रिचर्ड अल्टमान ने, ठीक है। इसको न्यूक्लिन नाम दिया था किसने, चे, ठीक है ना, मिशर ने दिया था ये। अब न्यूक्लिक अम्ल में कौन कौन से तत्व होते हैं, तो carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, ये जो भी हैं ये न्यूक्लिक अम्ल इन सब तत्वों से मिलकर के बना होता है। किन सबसे मिलकर बना है ये, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस का बना होता है। न्यूक्लिक अम्ल जो हैं ये हमारे सभी सजीवों के आनुवांशिक लक्षणों का नियमन करता है, इसका रेगुलेशन करता है। और साथ में हमारे अंदर जो प्रोटीन सिंथेसिस होता है, प्रोटीन संश्लेषण होता है, आरएनए से होता है, ठीक है ना, तो आरएनए भी nucleic acid है, तो प्रोटीन संश्लेषण का नियंत्रण, उसका रेगुलेशन भी कौन करेगा, न्यूक्लिक अम्ल करेगा, ठीक है। और हमारे साथ में क्या करता है, डीएनए जो होता है क्या करता है, जीन का क्रियाकारी खंड डीएनए कहलाता है। डीएनए का क्रियाकारी खंड जीन कहलाता है, ठीक है ना। जीन ही आनुवंशिकता की इकाई है, मेंडल के नियम आपने पढ़े हो तो जीन ही क्या है, आनुवंशिकता की इकाई है। जीन कहाँ पाया जाता है, डीएनए पर पाया जाता है। डीएनए का क्रियाकारी खंड है ना, जो एक्टिविटी पार्ट होता है, बिल्कुल एक्टिव पार्ट, वो कहलाता है जीन कहलाता है। डीएनए क्या है, nucleic acid है। तो ये nucleic acid जो है वही क्या है, आनुवंशिक लक्षण जो होते हैं, जो जेनेटिक हमारे कैरेक्टर्स होते हैं, जो हमें कहाँ से मिलते हैं, हमारे पेरेंट्स से मिलते हैं, उनका रेगुलेशन करता है, ठीक है। और सभी सजीवों में दो प्रकार के nucleic acid पाए जाते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, two types of nucleic acid. First है आपका डीएनए, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक nucleic acid, दूसरा है आरएनए, राइबो nucleic acid. तो कितने प्रकार के हो गए, दो प्रकार के। अब आप ध्यान रखना कि जितनी भी सजीव कोशिकाएं हैं, जितनी भी सजीव कोशिकाएं हैं उन सब में डीएनए पाया जाता है। उन सब में क्या पाया जाता है, डीएनए। केवल बात करें पादप वायरस की, तो पादप वायरस के अलावा सभी में क्या है, डीएनए। केवल पादप वायरस में क्या होता है, आनुवंशिक पदार्थ आरएनए होता है। जो जेनेटिक मटेरियल है, है ना, जो सब्सटेंस है, वो आरएनए होता है। किस में होता है, केवल पादप वायरस में होता है। बाकी सब में क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है। क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है। अब अलग-अलग बात करते हैं कहाँ डीएनए पाया जाता है, किस में पाया जाता है, कैसा पाया जाता है। तो जो जीवाणु भोजी होते हैं, जो जीवाणुभोजी होते हैं और वायरस होते हैं, ठीक है ना, जीवाणुभोजी मतलब बैक्टीरिया फेज कहते हैं इनको, और उनमें और वायरस में जो Dna होता है उसका केवल एक ही अणु पाया जाता है और ये एक ही मॉलिक्यूल होता है, और वो किस रूप में पाया जाता है? कुंडलित रूप में पाया जाता है। किस रूप में पाया जाता है? कुंडलित। कुंडलित मतलब इसको स्पाइरल कह सकते हैं, सांप कुंडली मार के बैठता है ना स्पाइरल रूप में, तो वो कुंडलित होता है। किस किस में पाया जाता है स्पाइरल? जीवाणुभोजी और वायरस में, ठीक है ना। और इस कुंडलित रूप में जो अवस्था पाई जाती है इसके चारों ओर प्रोटीन का आवरण होता है। चारों ओर क्या होता है? इसके प्रोटीन का आवरण होता है, यानी प्रोटीन से ढका हुआ रहता है ये। चारों ओर से किससे ढका रहता है? प्रोटीन से ढका रहता है। इसके अलावा ये तो होगी बात बैक्टीरिया फेज और वायरस की। दूसरी बात करते हैं बैक्टीरिया, माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड। अब आपको ध्यान में आया होगा कि बैक्टीरिया तो चलो समझ में आता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड जो हैं ये तो हमारे सेल ऑर्गनलेस हैं, कोशिकांग हैं, ये तो कोशिका के अंदर पाए जाते हैं, कोशिका द्रव्य के अंदर, है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि केवल माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड, जिसको अपन हरित लवक भी कहते हैं, ये एकमात्र ऐसे कोशिकांग होते हैं जिनका खुद का Dna होता है, जिनका खुद का Dna होता है। और ये Dna कैसा होता है? वृत्ताकार होता है, राउंड शेप में होता है, ठीक है। और कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? साइटोप्लाज्म में। किस रूप में पाया जाता है? नग्न रूप में पाया जाता है। साइटोप्लाज्म में कैसा पाया जाता है? ये नग्न रूप में पाया जाता है, उपस्थित होता है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे इसके यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो हैं, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में जो Dna है वो कैसा होता है? तो जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं, आप जानते हैं कि यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो होती हैं वो सबसे ज़्यादा विकसित कोशिकाएं मानी जाती हैं। प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक आप शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उनका जो Dena है, प्रारूपिक कोशिका होती है बिल्कुल, है ना, बहुत विकसित होती है। तो इसका Dna लंबा होता है, अशाखित होता है, मतलब अनब्रांचेड होता है, लॉन्ग लॉन्ग होता है और साथ में स्पाइरल भी होता है, ठीक है, इस रूप में पाया जाता है। और इसमें जो क्रोमोसोम्स की संख्या होती है वो किसके इक्वल होती है? Dna की इक्वल होती है। तो Dna की संख्या और क्रोमोसोम जो है उनकी क्वांटिटी क्या होगी? सेम सेम होगी, ठीक है। और इसमें जो Dna होता है, अब ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको कि Dna जो होता है वो प्रोटीन के साथ क्या करता है? जुड़ता है। प्रोटीन के साथ क्या करता है? जुड़ता है। और प्रोटीन के साथ जुड़ करके न्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है। किस रूप में पाया जाता है? न्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा न्यूक्लियोप्रोटीन वर्ड आ रहा है। न्यूक्लियोप्रोटीन मतलब न्यूक्लिक एसिड प्लस प्रोटीन, ठीक है ना, मिल करके बनाते हैं दोनों। न्यूक्लिक अम्ल कौन सा है यहाँ पर? Dna. किसके साथ जुड़ रहा है? प्रोटीन के साथ। क्या बना रहे हैं? न्यूक्लियोप्रोटीन बना रहे हैं, ठीक है। अब ये तो होगी Dna की बात। अब बात करते हैं Rna कहाँ पाया जाता है। Rna केंद्रक में तो पाया जाता है, लेकिन केंद्रक में केंद्रिका के अंदर पाया जाता है, जिसको न्यूक्लियोलस कहते हैं।
ठीक है, तो कहाँ कहाँ फाउंड होता है ये? RNA is found in nucleolus. ठीक है, और ये मुख्य रूप से कहाँ होता है? तो साइटोप्लाज्म में होता है, कोशिका द्रव्य में उपस्थित होता है। ठीक है, और कोशिका द्रव्य में जो आरएनए होता है इंडिपेंडेंट होता है, बिल्कुल फ्री रहता है वो। ठीक है, या फिर बंधित रूप में भी कहीं कहीं पाया जाता है। कभी कभी तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका के अंदर जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है उसके अंदर ये छोटे छोटे कणों के रूप में भी पाया जाता है, छोटे छोटे कणों के रूप में भी ये वहाँ पर पाया जाता है। कहाँ पर? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर। ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। अब न्यूक्लिक अम्ल जो है इसका जो एक अणु है, न्यूक्लिक अम्ल जो है उसका एक अणु एक लंबी बहुलक या पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के रूप में पाया जाता है। किसके रूप में पाया जाता है? एक बहुत ही लंबी बहुलक, बहुलक मतलब होता है पॉलीमर, क्या होता है? पॉलीमर या पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला या चेन के रूप में पाया जाता है। मतलब इसका एक अणु जो होता है इसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं। बहुत सारे क्या पाए जाते हैं? न्यूक्लियोटाइड। यानी न्यूक्लियोटाइड के जो मोनोमर्स होते हैं, सिंगल सिंगल जो मोनोमर्स होते हैं, जैसे देख लीजिए ये मोनोमर्स हैं, जैसे ये एक मोनोमर्स है, ये दूसरा मोनोमर्स है, ये तीसरा मोनोमर्स है, ये चौथा है, ठीक है ना। तो ये क्या है? मोनोमर्स है। तो इनको क्या कहते हैं? सिंगल को क्या कहेंगे? इस अकेले को न्यूक्लियोटाइड कहेंगे। क्या कहेंगे? न्यूक्लियोटाइड। ये भी क्या है? न्यूक्लियोटाइड। ये भी क्या है? न्यूक्लियोटाइड। ये भी क्या है? न्यूक्लियोटाइड। और जब बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जुड़ेंगे, ठीक है, तो जुड़ करके क्या बनाते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। ठीक है, और ऐसे बहुत सारे बहुलक मैंने चार ही बताए हैं एग्जाम्पल के लिए, बाकी बहुत सारे होते हैं, हज़ारों की संख्या में होते हैं, ठीक है ना। और हज़ारों की संख्या में जब मिलते हैं तो मोनोमर मिलेंगे, क्या बनाएंगे? पॉलीमर बनाते हैं। यानी एक लक जब मिलते हैं तो क्या बनाते हैं? बहुलक बनाते हैं। यानी न्यूक्लिक अम्ल क्या है? तो न्यूक्लिक अम्ल एक बहुलक है। क्या है? लंबी बहुलक श्रृंखला है जिसमें बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलते हैं, इसलिए इसको क्या कहा है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। क्या कहा है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। ठीक है, इसको ये चेन के रूप में पाया जाता है, पूरी श्रृंखला के रूप में पाया जाता है। और ये श्रृंखला किससे मिलकर बनी है? न्यूक्लियोटाइड से मिलकर के बनी है। इसका मतलब क्या है कि न्यूक्लिक अम्ल जो होते हैं, अब ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं हैं, वही क्या है? nucleic acid है। वही क्या है? nucleic acid है, ठीक है ना। तो ये nucleic acid किससे मिलकर बने हैं? तो न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने। तो ये क्या कह सकते हैं हम कि न्यूक्लियोटाइड जो है वो न्यूक्लिक अम्ल की क्या है? संरचनात्मक इकाई है, मतलब स्ट्रक्चरल यूनिट है कि न्यूक्लिक अम्ल से मिलकर के न्यूक्लियोटाइड बनते हैं। अब आगे जो हम इसके आगे वीडियो जो बनाएंगे उसमें ये देखेंगे कि ये जो न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, Dna और Rna. तो ये Dna की संरचना कैसी होती है, ठीक है, Dna में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं और Rna में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। तो ये जो भी न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, है ना, ये तीन पदार्थों से मिलकर बनते हैं खास करके। एक तो होता है फास्फोरिक एसिड होता है, दूसरा होता है शर्करा जिसको शुगर कहते हैं, और तीसरा होता है जो बेस होते हैं, जो नाइट्रोजनी बेस होते हैं, नाइट्रोजनी क्षारक कहते हैं। इन तीन चीज़ों से मिलकर बनती है। नाइट्रोजनी क्षारक भी दो प्रकार के होते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडीन। ये नेक्स्ट क्लास में अपन देखेंगे, ठीक है। इसकी थैंक यू।